Welcome to the Pathshala. हम 100 most important questions of economics देख रहे हैं। इसमें से हमने 30 क्वेश्चन देख लिया है, आज नेक्स्ट 30 क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन देखने से पहले आप एक बार ये देख लीजिए कि आपने इस चैनल का सब्सक्रिप्शन कर लिया है कि नहीं किया है। अगर नहीं किया है देन कर लीजिए, आपको बहुत मदद मिलने वाली है। हम टीयर 2 की क्लासेस 30 अगस्त के आसपास से चलाने वाले हैं और SSC CGL 2018 की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इस पर्टिकुलर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वीडियो के एंड स्क्रीन पे और कार्ड में आपको एक चैनल का लिंक मिलेगा। वहाँ पे आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जाके और वेट कीजिए थोड़े दिनों, हम वहाँ पे आके आपको एक सीरीज देने वाले हैं जिसमें आपका पूरा का पूरा कंप्लीट पैकेज होगा और ये पूरा का पूरा कोर्सेज फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, आपको कोई पैसा चार्ज नहीं किया जाएगा। सो अब चलिए बात करते हैं आज के 30 क्वेश्चंस के सेट की। आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, लेबर इंटेंसिव टेक्निक कहाँ पे यूज किया जाता है? लेबर इंटेंसिव टेक्निक, सबसे पहले तो समझ लीजिए मतलब क्या होता है लेबर इंटेंसिव टेक्निक का। लेबर इंटेंसिव टेक्निक मतलब ये हुआ कि जहाँ पे हम मजदूर ज़्यादा यूज करें और चीज़ों के कंपैरिजन में, तो लेबर इंटेंसिव टेक्निक वहीं पे यूज किया जाएगा जहाँ पे हमें मजदूर ज़्यादा मिले। तो अगर किसी इकोनॉमी में लेबर अगर ज़्यादा है, लेबर सरप्लस में है, तो हम लेबर इंटेंसिव टेक्निक का यूज करेंगे। तो इसका फर्स्ट पार्ट सही होगा, लेबर सरप्लस इकोनॉमी में हम लेबर इंटेंसिव टेक्निक का यूज करेंगे। नेक्स्ट है जो अमर्त्य सेन है, ये इंडियन इकोनॉमिस्ट है, इनको नोबेल प्राइज किस फील्ड में मिला है, इन्होंने किस फील्ड में कंट्रीब्यूट किया था? वेलफेयर इकोनॉमिक्स के फील्ड में इनको जो है नोबेल प्राइज मिला था। नेक्स्ट है जो रॉबर्ट माल्थस हैं, जो रॉबर्ट माल्थस है, पॉपुलेशन को लेके इनकी जो सोच और इनकी जो व्यूज रही है वो कैसी रही है, आशावादी रही है, निराशावादी रही है, पैसिमिस्टिक बोल ले या फिर ऑप्टिमिस्टिक या दोनों रही है। तो इनकी जो सोच थी, इनका जो व्यूज था वो निराशावादी सोच के थे, ये पैसिमिस्टिक थे। अगर पॉपुलेशन की बात करें तो पॉपुलेशन को लेकर इनकी सोच अच्छी नहीं थी। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, कि जो आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो हमारा एचआरडी होता है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, तो इसमें, इसमें से क्या-क्या फैक्टर्स है जिस पे वो वर्क करता है? Caste system, education, youth and sport, child development, इसमें से क्या काम नहीं करता है? एक्चुअली एजुकेशन पे काम करती है, यूथ एंड स्पोर्ट्स पे काम करती है, चाइल्ड डेवलपमेंट काम करती है। कास्ट सिस्टम पे एचआरडी मिनिस्ट्री नहीं काम करती है। एचआरडी जो ह्यूमन रिसोर्स एंड डेवलपमेंट होता है उनका काम कास्ट सिस्टम पे वर्क करना नहीं होता है। नेक्स्ट है who among the following promote social justice, इसमें से कौन सोशल जस्टिस को प्रमोट करता था? पहले तो आप सोशल जस्टिस समझ लीजिए क्या होता है ये टर्म। सोशल जस्टिस का मतलब होता है एक तरीके से जो समाज के लोग हैं उसमें इक्वलिटी लाना, लाइक इकोनॉमिक लेवल पे उसमें थोड़ा सा इक्वलिटी हो। तो इसको जो प्रमोट करते थे सबसे ज़्यादा जॉन रॉवल्स प्रमोट करते थे इसको, इस टर्म को। जो लैसेज फेयर है, लैसेज फेयर है ये किस इकोनॉमी का जो है वर्ड है? लैसेज फेयर का मतलब समझिए, लैसेज फेयर का मतलब क्या है? जैसे कि प्राइवेट एंटिटीज होती है, प्राइवेट एंटिटीज का आपस में जो लेन देन होता है, अगर ये गवर्नमेंट के रूल्स और रेगुलेशन और रिस्ट्रिक्शन से फ्री हो तो उसके लिए ये टर्म होता है लैसेज फेयर, और ये कैपिटलिस्ट इकोनॉमी का टर्म है। तो याद रखिएगा ये इस तरीके के टर्म अक्सर करके एसएससी में पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट है which are the following statement is correct. यहाँ पे तीन चार स्टेटमेंट हैं, इनमें से एक स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। यहाँ पे सिर्फ ये वाला स्टेटमेंट करेक्ट है कि जो हमारा इकोनॉमिक रेंट होता है, इकोनॉमिक रेंट जो होता है वो डिफरेंस होता है मार्केट वेज का और रिजर्वेशन वेज का। तो इकोनॉमिक जो रेंट है ये डिफरेंस होता है किसका, मार्केट वेज का एंड रिजर्वेशन वेज का। अब ज़्यादा डिटेल में सब पे चर्चा नहीं कर सकते क्योंकि हम लोग इतने डेप्थ में पढ़ने की हमें ज़रूरत नहीं है, हमें पीएचडी नहीं करना है, हमें सिर्फ क्वेश्चन देखना है लास्ट ईयर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, क्योंकि क्वेश्चन यही रिपीट करते हैं। अगर हम इसके डेप्थ में जाएंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम किल होगा और शायद हम उतना रिजल्ट नहीं दे पाएंगे, उतना एफिशिएंट हमारा वर्क नहीं होगा। The word ओइकोनोमिया ये किससे रिलेटेड है, इसका मतलब क्या है? ये हाउस होल्ड मैनेजमेंट से रिलेटेड है। हो सकता है ये पूछ दे, ये सीएचएसएल में आया हुआ क्वेश्चन, आप समझिए कि किस तरीके के इकोनॉमिक्स पे जो है क्वेश्चन पूछा जाता है एसएससी में। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इवन दो अगर आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं तो भी शायद आप जवाब ना दे पाएं। नेक्स्ट है the supply of labour in the economy depends on. जो सप्लाई होता है लेबर की इकोनॉमी में वो किस पे डिपेंड करता है? ऑब्वियसली इस ऑप्शन को तो आप देख के ही टिक मार सकते हो, पॉपुलेशन पे ही डिपेंड करता है। अगर किसी कंट्री में पॉपुलेशन ज़्यादा है या यूं कह लीजिए किसी इकोनॉमी में अगर पॉपुलेशन ज़्यादा है तो अगर लोग ज़्यादा है तो ऑब्वियसली लेबर की सप्लाई ज़्यादा होगी, अगर कम है तो लेबर की सप्लाई कम होगी। नेक्स्ट है वेज फंड थ्योरी किसने दी थी, किसने प्रोफाउंड किया था? पहले तो आप वेज फंड थ्योरी समझ लीजिए। वेज फंड थ्योरी ऐसा है कि जैसे सपोज कीजिए किसी फर्म के पास कितनी कैपिटल है उस हिसाब से कितनी वेज मिलनी चाहिए, इस तरीके की एक थ्योरी है। आपको बस शॉर्ट में इसको इतना ही समझ लीजिए। ये जेएस मिल ने प्रोफाउंड की थी, जेएस मिल्स ने दी थी, तो इनका बस नाम याद रख लीजिए बस, क्योंकि आपको रफी याद करना है। The main feature of a capitalist economy, जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी होती है उसका मेन फीचर क्या होता है? जैसा कि आप लोग जानते हो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी का मतलब ये हो गया कि जहाँ पे धन बहुत ज़्यादा हो, जहाँ पे पैसे कैपिटल बहुत ज़्यादा हो, तो ऐसे में प्राइवेट ओनरशिप बहुत ज़्यादा होती है, तो इसका डी पार्ट होगा। कहते ना कि कौन सा ऐसा कंडीशन है इसमें जिसमें लेबर का दोहन, एक्सप्लॉयटेशन सबसे ज़्यादा होता है। अगर बात करें कि मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट, अगर मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट अगर वेज से ज़्यादा हो जाए तो वहाँ पे जो है मजदूरों का शोषण बहुत ज़्यादा होने लगता है। तो अगर वेज जो है मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट से अगर कम हो जाए या मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट ये ज़्यादा रहे, वेज कम रहे, तो वहाँ पे मजदूरों का जो है शोषण ज़्यादा हो जाता है। सबसे पहले तो मार्जिनल का मतलब समझ लीजिए कि मार्जिनल का मतलब क्या होता है। एक होता है आपका एवरेज और एक होता है आपका मार्जिनल। तो एवरेज वो होता है जैसे आप टोटल सम करो और जितने नंबर्स है उसको डिवाइड कर दो तो आपको एवरेज मिल जाएगा। लेकिन जो मार्जिनल होता है ये यूनिट होता है, जैसे एक का ही होता है, और जो मार्जिनल होता है वो ये होता है जैसे सपोज करो एन या कह लो कि सात का कुछ प्राइस है और सात के बाद अगर आपने एक बढ़ाया जो, तो आठवें का जो प्राइस होगा वो होता है मार्जिनल। या यूं कह दो कि एन में से एन माइनस वन घटा लो तो जो ये एक इंक्रीज करने पे जो प्राइस होता है तो वो बोलते हैं मार्जिनल। तो ये भी यूनिट ही आता है, एक पर्टिकुलर चीज का प्राइस हो, कॉस्ट हो, कुछ भी हो। तो मार्जिनल का मतलब यही है कि मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट अगर वेज से ज़्यादा हो जाए तो वहाँ पे लेबर का जो है क्या होने लगता है, शोषण होने लगता है। वहाँ पे जो है एक्सप्लोइटेशन ऑफ लेबर एग्जिस्ट करता है। कंजप्शन फंक्शन जो होता है ये किनके किनके बीच में रिलेशन होता है, ये रिलेशन होता है कंजप्शन और इनकम में। तो ये इस तरीके से होता है कि कितना कंजप्शन हो रहा है और कितना इनकम हो रहा है, तो इनके बीच में एक रिलेशनशिप होती है। प्राइस थ्योरी, प्राइस थ्योरी को और क्या कहते हैं? प्राइस थ्योरी जो होती है माइक्रो इकोनॉमिक्स में होती है, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स भी कहते हैं इसको। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये जॉन मेनार्ड कीन्स का एक स्टेटमेंट है। इन्होंने इन्वेस्टमेंट को डिफाइन किया है। इन्होंने ऐसा कहा कि अगर हम मशीनरी या फैक्ट्री बिल्डिंग लगा रहे हैं तो एक तरीके से क्या हो रहा है, कैपिटल एसेट का कंस्ट्रक्शन हो रहा है। तो इन्वेस्टमेंट को उन्होंने इस टर्म में डिफाइन किया, the construction of a new capital asset like machinery of factory building. इसको आम भाषा में ऐसे समझ सकते हैं कि अगर हम मशीनरी या फिर फैक्ट्री बिल्डिंग लगा रहे हैं, बना रहे हैं, तो एक तरीके से किसका हो रहा है, कंस्ट्रक्शन हो रहा है कैपिटल असेट का, और ये इन्वेस्टमेंट है। तो आपको नाम याद रखना पड़ेगा, ये स्टेटमेंट किसका है, जॉन मेनार्ड केन्स का। Economics is what is ought to be, ये स्टेटमेंट का मतलब है कि अर्थशास्त्र या इकोनॉमी वही है जो इसे होना चाहिए। ये स्टेटमेंट दिया था, ये स्टेटमेंट जो रिफर करता है वो रिफर करता है नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स से। नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स का मतलब है निगेटिव इकोनॉमिक्स। निगेटिव इकोनॉमिक्स बोले तो जो पॉजिटिव ना हो, तो इसको इस तरीके से याद रख सकते हो। नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स के तहत ये आता है, economics is what is ought to be, economics वही है जो इसे होना चाहिए। तो आपको सिर्फ और सिर्फ ये स्टेटमेंट्स याद रखनी है। ऐसा समझिए कि यहाँ हम बहुत ज़्यादा डिटेल में चर्चा नहीं कर सकते इनके बेसिक्स पे, इनके प्रिंसिपल्स पे और स्टेटमेंट के डेप्थ में, क्योंकि हमें ऊपर ऊपर से पढ़ना है, हमें इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस करने हैं जिनके चांसेस है एग्जाम में आने के। तो आपको इनको इस तरीके से याद रखना पड़ेगा, किसी तरीके से मेमोनिक्स बना के याद रखना पड़ेगा, ताकि आपको अगर एग्जाम में ये क्वेश्चंस मिले, क्योंकि ये हाई फ्रिक्वेंसी जो है क्वेश्चंस हैं, इनके आने के चांसेस कहीं ज़्यादा होते हैं। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की कि किस बंदे ने ये कहा था कि इंटरेस्ट रिवार्ड है, इंटरेस्ट रिवार्ड है अगर हम लिक्विडिटी को अपने से पार्ट करते हैं। लिक्विडिटी ऐसे समझिए कि एक तरीके से आप इसको पैसे से कोरिलेट कर सकते हैं। लिक्विडिटी उसमें होता है जैसे पैसा होता है, पैसा कई टाइप का होता है, M one, M two, M three, M four. तो इनके तरलता का सीक्वेंस, तरलता का सीक्वेंस ऐसा होता है जैसे कि जो चीज़ आप एक आसानी से जो है ले दे सको, जैसे आपका नोट होता है ना, सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी होल्ड करता है, मतलब ये सबसे ज़्यादा तरल होता है। अगर आप किसी को नोट दो तो वो आसानी से ले लेता है, फिर वो दूसरे को देता है तो ले लेता है। तो इसी तरीके से एक M one, M two, M three, M four ऐसे आपका जो है मनी डिफाइन रहता है, इनकी लिक्विडिटी का सीक्वेंस होता है। तो अगर सब ऐसे एग्जाम्पल में समझिए कि अगर हम पैसे को अपने पास होल्ड ना करके इसको मार्केट में जाने देते हैं, अगर तरल होने देते हैं, अपने से पार्ट करते हैं, तो इसका जो हमें रिवार्ड मिलता है वही इंटरेस्ट होता है। ये कहा था जो है जॉन मेनार्ड केन्स ने, ये इनका स्टेटमेंट था। तो आपको इस तरीके से इसको याद रखना है। अब बात करें एक और स्टेटमेंट की, economics is the science of wealth. ये किसने कहा है? ये एडम स्मिथ ने कहा है और इन्हीं को फादर ऑफ इकोनॉमिक्स भी बोलते हैं। तो आपको दो चीज़ें याद रखनी है कि economics is the science of wealth statement Adam Smith का है और यही फादर ऑफ इकोनॉमिक्स भी बोले जाते हैं। नेक्स्ट है who among the following is not a classical economist. ये जो आपके ऑप्शन है इसमें से आपको ये बताना है कौन इसमें क्लासिकल इकोनॉमिस्ट नहीं है। तो इसमें से जे एम कीन्स ये क्लासिकल इकोनॉमिस्ट नहीं है, David Ricardo, John Stuart Mill and Thomas Malthus ये जो है सारे के सारे क्लासिकल इकोनॉमिस्ट हैं। बात करें कोर इंडस्ट्री की कि यहाँ पे ऑप्शन दिया है, आपको ये बताना है इसमें से कोर इंडस्ट्री कौन है। तो जितनी भी बेसिक इंडस्ट्रीज होती है उनको हम कोर इंडस्ट्री भी बोलते हैं। Consumer good industry, capital good industry और गवर्नमेंट इंडस्ट्रीज, ये आपका जो है कोर इंडस्ट्रीज नहीं है। तो जितने भी बेसिक इंडस्ट्रीज है उनको कोर इंडस्ट्रीज बोलते हैं। बात करें कि कैपिटल फॉर्मेशन इकोनॉमी में किस चीज़ पे डिपेंड करती है। कैपिटल फॉर्मेशन जो है टोटल सेविंग पे डिपेंड करती है। अगर आपकी सेविंग ज़्यादा होगी तो कैपिटल फॉर्मेशन ज़्यादा होगा। तो याद रखिएगा कि कैपिटल फॉर्मेशन जो होता है वो टोटल सेविंग पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है which of the following does not determine supply of labour. कौन सा ऐसा इसमें फैक्टर है जो लेबर की सप्लाई को डिटरमाइन नहीं करता है? अगर पॉपुलेशन का साइज और एज स्ट्रक्चर हो तो क्या वो डिफाइन करता है कि नहीं करता है? ऑब्वियसली करेगा, क्योंकि अगर एज स्ट्रक्चर और साइज अगर हमें नहीं पता होगा तो हम जो है जो लेबर ले रहे हैं या दे रहे हैं वो मतलब हमें नहीं पता चल पाएगा। तो ये फैक्टर एक्चुअली डिटरमाइन करता है कि लेबर सप्लाई कैसी है कैसी नहीं है। नेचर ऑफ वर्क की बात करें तो नेचर ऑफ वर्क के हिसाब से ही लेबर की सप्लाई होती है। अब बात करें मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर, जैसे लेबर का क्या है जो इनकी सप्लाई है वो इस बात पे डिपेंड नहीं करती। मार्जिनल प्रोडक्टिविटी का मतलब ये हो गया कि जैसे 10 लेबर है, 10 के बाद 11वां जो लेबर आया उसकी प्रोडक्टिविटी कितना है, वो कितना प्रोड्यूस कर रहा है, उस पर कभी भी सप्लाई डिपेंड नहीं करती है। वर्क डिजायर रेशियो पे डिपेंड करती है। तो आपको याद रखना होगा कि मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर, ये जो आपका ऑप्शन है इस पे जो है सप्लाई ऑफ लेबर डिपेंड नहीं करती है। अब बात करें जो मार्केट में इक्विलिब्रियम कंडीशन कब होती है। इक्विलिब्रियम कंडीशन के लिए आपके पास ऑप्शन है नेवर चेंजेस या चेंजेस। एक, एक तो होता है कि इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या होती है, जब डिमांड सप्लाई के बराबर होता है, जब डिमांड इक्वल टू सप्लाई होता है तब इक्विलिब्रियम होल्ड करता है। और बात करें यहाँ पे कि ये इक्विलिब्रियम कंडीशन कब जो है चेंज होता है, तो अगर कोई इंटरनल फैक्टर, कोई इंटरनल फैक्टर अगर चेंज हो जाए तब इक्विलिब्रियम हमेशा शिफ्ट हो जाता है, तब डिमांड सप्लाई के बराबर नहीं रह जाता है, ऐसी कंडीशन में इक्विलिब्रियम शिफ्ट कर जाता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर थर्ड है आपका वो करेक्ट है। नेक्स्ट है which of the following concepts are not mostly most closely associated with J M Keynes. इसमें से कौन सा ऐसा जो है ऑप्शन है जो जे एम कीन्स से रिलेटेड नहीं है? कंट्रोल ऑफ मनी सप्लाई ये इनसे एसोसिएटेड है, मार्जिनल यूटिलिटी थ्योरी ये इन्होंने दिया हुआ था, इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस ये भी इन्होंने दिया हुआ था, लेकिन मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल इससे इनका कोई लेना देना नहीं था। सो ऑप्शन नंबर डी है। आपको ये भी याद रखना पड़ेगा डी कि इनसे कोई लेना देना नहीं है, इससे ज़्यादा जरूरी है आप ये याद रखो कि कंट्रोल ऑफ मनी सप्लाई से इनका लेना देना है, मार्जिनल यूटिलिटी थ्योरी इन्होंने दी है, इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस भी इन्होंने किया हुआ है। तो ये तीन ऐसे हैं जो जे एम कीन्स से, जॉन मेनार्ड कीन्स से रिलेट करते हैं और चौथा रिलेट नहीं करता है।
नेक्स्ट है an economy is in equilibrium when, कब होती है? जब मैंने बताया कि अभी डिमांड और सप्लाई बराबर होता है। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन देखना है कि ऑप्शन कौन सा है जो हम चूज कर सकते हैं। Planned consumption exceed planning saving, planning consumption exceed planning investment, aggregate demand aggregate supply. तो यहाँ पे डिमांड और सप्लाई ये क्या है आपके बराबर है। तो एग्रीगेट डिमांड अगर एग्रीगेट सप्लाई के बराबर है, यहाँ पे इक्वल लगा लीजिएगा, aggregate demand equal to aggregate supply जब होता है तब जो है कोई भी इकोनॉमी इक्विलिब्रियम में होती है। अब यहाँ पे बात की जा रही है परफेक्टली कॉम्पिटिटिव फॉर्म के लिए कि कब इक्वेट करेंगे इक्विलिब्रियम में। ये होता है जब मार्जिनल रेवेन्यू, जब marginal revenue M R M C के बराबर होता है मार-, मार्जिनल कॉस्ट के, तब क्या होती है परफेक्टली जो है कॉम्पिटिटिव फर्म इक्विलिब्रियम पे होती है। तो M R is equal to जब एम सी होती है, कभी-कभी ऑप्शन में आपको M R is equal to M C C से सीधे सीधे दे देगा, इसका मतलब होता है marginal revenue is equal to marginal cost. तो ध्यान रखिएगा इसका डी पार्ट करेक्ट है कि परफेक्टली कॉम्पिटिटिव फर्म, ये भी याद रखिएगा किसके लिए है परफेक्टली कॉम्पिटिटिव फर्म। जो फर्म वो है अगर वो परफेक्टली कॉम्पिटिशन में है तो इक्विलिब्रियम तब होगी जब M R is equal to M C होगा या marginal revenue is equal to marginal cost होगा। फादर ऑफ इकोनॉमिक्स किसको कहते हैं? एडम स्मिथ को कहते हैं, अभी मैंने ऊपर बताया है। In the long run equilibrium एक कॉम्पिटिटिव फर्म अर्न। अगर हम लॉन्ग रन की बात करें और इक्विलिब्रियम में हो कोई कॉम्पिटिटिव फर्म्स हो तो वो हमेशा नॉर्मल प्रॉफिट गेन करती है। कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है 10 से 12 दफा, तो आपको याद रखना है कि हमेशा नॉर्मल प्रॉफिट लॉन्ग रन में कॉम्पिटिटिव फर्म गेन करती है। According to the classical system saving is a function. Classical system के हिसाब से सेविंग जो है वो इनकम का फंक्शन होता है। तो ध्यान रखिएगा कि क्लासिकल सिस्टम के हिसाब से सेविंग जो होता है आपका इनकम का फंक्शन होता है। यहाँ पे लास्ट में एक और स्टेटमेंट है और ये पूछा है कि किसने दिया हुआ है, तो स्टेटमेंट को आपको इस तरीके से याद रखना पड़ेगा। The national income consist of a collection of goods and service reduced to common basis by being measured in terms of money. ये हिक्स ने दिया हुआ था, तो ये स्टेटमेंट आपको याद रखना पड़ेगा। The national income consist of a collection of goods and services reduced to common basis by being measured in terms of money. इस स्टेटमेंट को जो है हिक्स ने कहा हुआ है। जो हम ये इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन कर रहे हैं ये हम सिर्फ रफ व्यू देख रहे हैं, जो चांसेस हैं कि ये क्वेश्चंस आ सकते हैं, इनके बहुत ज़्यादा गहराई में जाके हम नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि अभी हमारे पास इतना टाइम नहीं है गहराई में पढ़ने का। अगर हम गहराई में गए तो और खुद जाती है चीज़ें और चीज़ों आपको डिफाइन करना पड़ता है, फिर और डिफाइन करना पड़ता है। तो आप इन चीज़ों को रफली आप ऐसे ही जानिए ताकि आप एग्जाम में इन क्वेश्चंस के जवाब दे पाए।